नमस्कार दर्शकों, मैं हूं आपकी होस्ट अंशिका सिंह चौहान और आप देख रहे हैं Tezkhabar24। आज हम आपको एक ऐसी हस्ती से रूबरू कराने जा रहे हैं जिन्होंने रीवा और विंध्य का नाम पूरे मुंबई में रोशन कर दिया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं जाने माने actor, Bollywood actor Arjun Dwivedi ji की, जो कि रीवा के साथ साथ विंध्य का पूरा नाम रोशन कर रहे हैं पूरे मुंबई में और अपनी एक्टिंग से सबको प्रभावित कर रहे हैं। तो चलिए उनसे बात करते हैं और जानते हैं उनकी लाइफ के बारे में और साथ ही साथ जानते हैं कि उनका रीवा के ऊपर क्या कहना है, रीवा के बारे में वो कितना जानते हैं और क्या सारी चीजें वो रीवा के बारे में हम सभी को बताने वाले हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है तेज खबर में।
अंशिका जी, बहुत बहुत धन्यवाद और तेज खबर के सभी दर्शकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार। अर्जुन द्विवेदी का बहुत बहुत नमस्कार।
सर, बातचीत को आगे बढ़ाने से पहले हम सबसे पहले यही चाहेंगे कि आप हमारे दर्शकों को अपना एक फेमस डायलॉग, धमाकेदार डायलॉग से इस इंटरव्यू की शुरुआत की जाए।
देखिए, पिछले साल हमारी गदर 2 आई थी।
जी
गदर 2 ने पूरे हिंदुस्तान में और पूरे दुनिया में गदर मचा दिया था। उसका एक डायलॉग बहुत पॉपुलर है जो बहुत फेमस है।
बिल्कुल,
तो हिंदुस्तान जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और जिंदाबाद रहेगा।
वाह,
हिंदुस्तान जिंदाबाद।
बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। मतलब गूज़बम्प्स आ गए आपके इस डायलॉग से। अब हम ये जानना चाहेंगे।
हाँ, यहां क्यों ना हम ऐसा कह दें, रीवा जिंदाबाद था, जिंदाबाद है और रीवा हमेशा जिंदाबाद रहेगा।
बिल्कुल, वाह, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। तो वैसे तो आपके बारे में पूरी दुनिया ही अब जान चुकी है, लेकिन फिर भी हम चाहेंगे कि आप अपनी जुबान से अपने बारे में छोटा सा इंट्रोडक्शन हमारे दर्शकों को दीजिए।
जी जी, अब मैं मूलतः रीवा का हूं और यहां से ही मैंने अपनी शिक्षा वगैरह प्राप्त की। अभिनय की शुरुआत भी हमने रीवा से ही की, स्कूलों से, सैनिक स्कूल, ज्योति स्कूल, यहां से हमने अभिनय की शुरुआत भी की शिक्षा के साथ साथ। उसके बाद ये, क्योंकि हमारा अभिनय में रुचि जो है वो बहुत बचपन से आ गई थी और मैं सक्रिय था अभिनय में। फिर हमने रीवा में राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय के वर्कशॉप्स वगैरह ये सब भी किए। रीवा से हमारा बहुत खास जुड़ाव रहा। यहाँ इसके बाद हम इंदौर में हमने कुछ शिक्षा प्राप्त की, वहां के कुछ डेंटल कॉलेज, वहां पर मैं रहा गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में, वहां मैं हाउस सर्जन भी रहा। और उसके बाद वहां से मैं मुंबई की तरफ गया, क्योंकि मेरा जो पैशन था उसको मुझे फॉलो करना था, उसको आगे बढ़ाना था। और मैंने जो कुछ रीवा में सीखा था, रीवा की धरती में जो मैंने शुरुआत की थी, उसको एक अंजाम देना था और उसके लिए मुंबई तक पहुंचना जरूरी था, वहां साबित करना जरूरी था। तो ये यात्रा रीवा की धरती से शुरू होकर अभी मुंबई तक पहुंची है और मुंबई से फिर पूरे देश तक और बाकी और भी दूसरे देशों तक भी पहुंच रही है। हमारी हाल में सीरीज आई है जो एक इंटरनेशनल सीरीज है रोहित शेट्टी सर की, वो भी अभी अभी रिलीज हुई है। तो ये कुछ यात्रा रही। तो कुल मिला के शुरुआत हमारी इस शहर, इस धरती से, रीवा से हुई और आज उसी शहर में वापस इस पूरी यात्रा को करते हुए वापस घूमकर मैं आज रीवा आया हूं इस इंटरनेशनल इंडियन फिल्म फेस्टिवल में जो रीवा में ऑर्गेनाइज हुआ, उसके लिए मुझे आमंत्रित किया as a special guest.
रीवा की आपने वैसे भी इतनी बड़ी तारीफ कर दी है, लेकिन फिर भी हम चाहेंगे कि आप इतने साल बाद रीवा आए हैं तो आपने पहले से लेकर के और अब तक में रीवा के अंदर क्या चेंजेस देखे हैं, क्या नया लगा आपको रीवा में?
अंशिका जी, सही बताऊं तो जब मैं इस बार रीवा आया, काफी साल बाद आया, 10 साल बाद आया, तो मैंने देखा कि रीवा का नक्शा बिल्कुल बदल चुका है। मैं इस शहर को पहचान नहीं पाया। जो डेवलपमेंट और विकास मैंने यहां देखा, बड़ा गर्व भी हुआ और इसके लिए मैं धन्यवाद देना चाहूंगा हमारे प्रदेश के उप मुख्यमंत्री माननीय राजेंद्र शुक्ल जी को, जिन्होंने इस शहर का पूरा नक्शा बदल दिया है, इसे विकास की ओर ले गए हैं और इसे आज एक मेट्रोपॉलिटन सिटी की तरह उन्होंने स्थापित कर दिया है। तो बहुत मुझे खुशी हुई, मैं उनको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं और ये मैं उम्मीद करता हूं कि ये विकास की धारा इसी तरह बहती रहे। अभी मुझे रीवा में बताया कि अब अगली बार आपको प्रयागराज या भोपाल, मुंबई से नहीं उतरना पड़ेगा फ्लाइट से, आप सीधे रीवा एयरपोर्ट पर उतरेंगे दोस्तों। तो ये बेहद खुशी की बात है कि अब रीवा एयरपोर्ट भी स्टार्ट हो जाएगा और उसके बाद तो रीवा पूरी तरह से देश से और पूरे इंडिया से और इंटरनेशनली भी कनेक्ट हो जाएगा। तो फिर अब रीवा का जो भविष्य है वो बहुत ही उज्जवल है। हमारे ऐसी लीडरशिप की वजह से, ऐसे विजन, माननीय राजेंद्र शुक्ल जी की विजन की वजह से मुझे खुशी है कि रीवा विकास की ओर जाएगा। और देखिए ना, एज एन एक्टर भी आज जो मुझे उत्साह उन्होंने दिया है, हमारे माननीय डेप्यूटी सीएम साहब ने, उन्होंने हमें खासतौर से आमंत्रित किया, तो इससे एक एज एन एक्टर मुझे कितनी ऊर्जा मिली मैं आप लोगों को बता नहीं सकता। यहां पर वापस रीवा में जो आमंत्रित किया मुझे माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने, अब मेरे अंदर एक डबल ऊर्जा आ गई है और अब मैं डबल शक्ति से, डबल पावर से रीवा के लिए, रीवा का और विंध्य का नाम करने की bollywood में और कोशिश करूंगा इस ऊर्जा की वजह से।
कि फिल्म इंडस्ट्री में आप आए, आपने ऐसा भी हो सकता है कि आपने काफी स्ट्रगल भी किया हो, बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स भी आए होंगे सामने, तो उसको कैसे फेस किया आपने और उससे कैसे आगे बढ़ के आज आप यहाँ तक पहुंचे हैं?
देखिए अंशिका जी, मैं सही बताऊं तो अभिनय तो मेरा पैरेलली चल रहा था, लेकिन साथ में मैं अपनी एजुकेशन को भी साथ लेके चल रहा था, because मेरा थोड़ा मेडिकल बैकग्राउंड भी था। हमारे पापा रीवा के डीन भी रहे मेडिकल कॉलेज के, तो एक मेडिकल का भी माहौल था। तो मैं मैं अब आपको बता दूं, दर्शकों को भी बता दूं कि बाय क्वालिफिकेशन मैं एक डॉक्टर भी हूं, एक डेंटिस्ट भी हूं। तो मैंने वो भी कंप्लीट किया, डेंटल कॉलेज में रहा, मुंबई में जाकर मैं अभी पार्ट टाइम क्लिनिक भी करता हूं, वहां डेंटिस्ट्री भी करता हूं। और ये तो हमारा पैशन खैर है ही है, मुख्य धारा में ये चीज अभिनय तो है ही। तो इस पैशन को फॉलो करने के लिए देखिए संघर्ष तो है, क्योंकि ये सीधा सीधा कोई रास्ता नहीं है, इसका रास्ता काफी संघर्ष से होकर जाता है। तो उस संघर्ष को मैंने किया। समाज से भी लड़ना पड़ता है और बहुत लोगों को आपको जवाब देना पड़ता है। लेकिन मैं कहना चाहता हूं आपके चैनल के तेज खबर के माध्यम से दर्शकों को कहना चाहता हूं कि जो भी इस फील्ड में आना चाहते हैं, हमारे विंध्य के जो कलाकार हैं, जो एक्टर्स हैं, कि अपने आप पर विश्वास हमें रखना चाहिए और हमें अपने मार्ग पर चलते रहना चाहिए आत्मविश्वास के साथ। रास्ता जरूर मिलेगा, मंजिल जरूर मिलेगी।
सर, अब एक यूथ का क्वेश्चन हो जाए कि इस इंडस्ट्री में ऐसा भी कहा गया है कि पर्सनालिटी बहुत ज़रूरी है, लुकिंग्स बहुत ज़रूरी है, तो जिस हिसाब से आपने इसे मेंटेन किया है तो इसमें आप अपना कितना टाइम देते हैं, हमारे यूथ ज़रूर ये जानना चाहेंगे।
जी हाँ, फिजिकल फिटनेस भी अच्छी बात है, उसको भी साथ साथ में कर, ये भी मेरा एक पैशन रहा है अंशिका जी, ये हमारा एक पैशन रहा है फिटनेस, तो मैंने इसको भी नहीं छोड़ा कभी। जो जो चीजें मेरा पैशन रहा है उसमें से कुछ भी मैंने नहीं छोड़ा। एडवेंचर मेरा पैशन रहा है, प्राकृतिक सौंदर्य, नेचर लव, उसको भी मैंने नहीं छोड़ा। मेरा ये रहा है जीवन का फंडा कि या मोटो कि जो चीज जो आपका पैशन है वो आप उसको फॉलो करते रहना है, उसको छोड़ना नहीं है। अगर सच्चा प्यार है किसी चीज से तो उसे छोड़ना नहीं है, करते रहना है, तभी आपका वो सच्चा प्यार साबित होगा, वो चाहे अभिनय हो, कोई भी क्षेत्र हो। तो ये फिटनेस भी मैं अंशिका जी रेगुलर करता हूं, और जिम हुआ, रनिंग हुई, कार्डियो हुआ, साइकिलिंग हुई, स्विमिंग हुई, रनिंग हुई, ये सब मैं पूरा फॉलो करता हूं और पूरी कोशिश करता हूं कि फिटनेस भी मेंटेन रहे।
लेकिन अर्जुन सर, ऐसा भी देखा जाता है कि आज की जो यूथ है वो जल्दी से आउटकम चाहती है किसी भी चीज को लेकर के, चाहे फिर वो फिटनेस की बात हो या फिर किसी काम को लेकर के हो, तो उसके बाद अगर उन्हें वो आउटकम नहीं मिलता है तो वो फिर पीछे बैक कर जाते हैं, तो उसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, एकदम से तो देखिए, मैं भी अभी जितना भी मुझे मैं कोई बहुत बड़ा ये नहीं कह रहा हूं कि मैंने सब कुछ अचीव कर लिया है, जितना भी मुझे मिला है उसको स्टेप बाय स्टेप ही हमने किया है। देखिए, जैसे मैंने आपसे कहा कि मैं स्कूल में मैंने प्ले शुरू किया था, अभिनय की शुरुआत स्कूल से की, फिर नाटक किए, फिर थिएटर किया, फिर मैंने भोपाल में और इंदौर में रीजनल टेलीविजन, भोपाल दूरदर्शन जो मध्य प्रदेश का दूरदर्शन है उसके लिए टेलीविजन सीरियल्स किए, टेलीफिल्म की। तब जाके आज मैं करते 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 एक्सपीरियंस बढ़ता गया, अनुभव बढ़ा, और लोगों के सामने में आया, लोगों ने आपके टैलेंट को या मेरी प्रतिभा को समझा, तो फिर bollywood के जो टॉप मोस्ट डायरेक्टर्स हैं, करते करते इस राह में चलते चलते उनकी नजर में आया। तो मुझे भी आज ये करते हुए सालों लगे और ये लड़ाई लड़ते हुए मुझे भी सालों लगे। तो अगर कोई चीज ठानी है, जैसा मैंने पहले भी कहा, तो उसको हमें फॉलो करते रहना है, सच्चाई के साथ, सच्चाई के साथ करते रहना है। तो यूथ को भी मैं आज हमारे विंध्य के जो भी युवा हैं उनको यही कहना चाहूंगा कि उस जो भी उन्होंने ठाना है उसको करते रहें, स्टेप बाय स्टेप उसको सीखें। सीधे पहाड़ की चोटी में हम नहीं पहुंचते हैं, हम एक एक स्टेप करके पहाड़ में चढ़ते हैं, चढ़ते हैं, चढ़ते हैं, तब जाके हम कहीं उस पहाड़ की चोटी पर हम पहुंचते हैं।
स्टेबल होते हैं।
सीधे लैंडिंग से वो संभव नहीं है अगर खुद हमें चढ़ना है। हेलीकॉप्टर से चढ़ना वो एक अलग बात हो गई, लेकिन खुद अगर चढ़ना, क्योंकि हेलीकॉप्टर से चढ़ने का कोई वो लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहेगा, वो आप फिर नीचे गिर जाओगे। उसके लिए ऊपर खुद चढ़ना होगा और उसमें थोड़ा सा वक्त दें और मेहनत दें, संघर्ष दें और सच्चाई दें, ईमानदारी दें, तो जरूर होगा। लगन दें।
आपने एडवेंचर की बात की और हमने आपके इंस्टाग्राम पोस्ट में भी देखा है कि आपने बहुत सारे Photos और वीडियोस डाले हैं एडवेंचर स्पॉट्स के, तो उसका पैशन आपके अंदर कैसे आया?
जी जी जी। देखिए, ये तो रीवा से था। मैं आपको बताऊं, यहां रीवा में जितने आसपास के Rewa land of white tigers के नाम से जाना जाता है। यहां मैं ये भी कहना चाहूंगा कि सालों से रीवा में व्हाइट टाइगर्स विलुप्त हो गए थे। रीवा में व्हाइट टाइगर्स, सफेद शेर, सफेद बाघ थे ही नहीं। तो मैं फिर से कहना चाहूंगा यहां पर, यह भी हमारे डेप्यूटी सीएम राजेंद्र शुक्ल जी ने किया कि उन व्हाइट टाइगर्स को, रीवा के जो व्हाइट टाइगर्स जो यहां से पहली बार पूरे विश्व में पाए गए थे, उनको वापस वो रीवा की धरती पर लेकर आए।
उसी धरती पे
और आज हम गर्व से कहते हैं कि व्हाइट टाइगर्स हैं, अभी भी रीवा में हैं, इस धरती पर सफेद शेर आज भी विचरण कर रहे हैं। तो प्रकृति से बहुत लगाव रहा। आसपास के खूबसूरत क्षेत्र, चचाई, क्योटी, बहुती वाटरफॉल, पूर्वा वाटरफॉल। मैं आपको बताना चाहूंगा, मुझे लगता है ये मैं ऐसा सोचता हूं कि पूरे विश्व में ऐसा कोई शहर नहीं होगा, पूरे विश्व में अंशिका जी ऐसा कोई शहर नहीं होगा। ये बात लोगों के सामने आनी चाहिए और मैं इसके लिए काम करूंगा। पूरे विश्व में एक ऐसा शहर जिसके सिर्फ 50 किलोमीटर के दायरे में ऐसे 4-5 इतने बड़े बड़े वाटरफॉल्स एक शहर के बगल में, चचाई, क्योटी, बहुती और पूर्वा, इतने बड़े बड़े ह्यूज जलप्रपात ऐसा कहीं नहीं मिलेगा।
दायरे
तो रीवा एक तरह से सिटी ऑफ वाटरफॉल्स भी कहलाना चाहिए। जल, जैसे भोपाल को हम कहते हैं झीलों की नगरी, झीलों का शहर, तो रीवा भी जो है वो जलप्रपातों का शहर के रूप में सामने आना चाहिए, मैं ऐसा मानता हूं। मैंने पूरा एक एडवेंचर ग्रुप बनाया हुआ है, तो हम खंडाला, लोनावाला, महाबलेश्वर, पंचगनी, माथेरान, मालशेज, इन सब पहाड़ों में मैंने सब फतेह किए हुए हैं। ये पहाड़ भी मैंने, अब मुंबई के पहाड़ भी और महाराष्ट्र के पहाड़ भी, शिवाजी के किले, मैंने सब में एडवेंचर किया हुआ है। और हमारा एक ग्रुप है, हम लोग कैंपिंग करते हैं, ट्रैकिंग करते हैं, रिवर राफ्टिंग करते हैं, साइकिलिंग करते हैं। तो ये सब मैंने अपने पैशन को, जैसा मैंने कहा, रीवा से जो शुरू किया था वो मुंबई तक चल रहा है, महाराष्ट्र तक चल रहा है।
यस सर, आपकी बातों से ऐसा समझ में आ रहा है कि आपका इसमें कितना ज्यादा पैशन और जुनून आपके अंदर एडवेंचर को लेकर भरा हुआ था। सर वापस हम फिल्म इंडस्ट्री की बात करते हैं। आपने इतनी सारी मूवीज की हैं, कई सारे एक्टर एक्ट्रेसेस के साथ काम किए हैं, तो उनके साथ काम करके आपको कैसा लगा? मतलब रियल लाइफ और रियल लाइफ में क्या डिफरेंसेस भी हैं कुछ?
जी जी, मेरा सब अच्छा अनुभव रहा। सबसे पहले अभी मैंने बादशाह की थी अजय देवगन साहब के साथ, अजय देवगन, इमरान हाशमी, विद्युत जामवाल। तो ये बहुत एक बड़ी मल्टी स्टारर फिल्म थी, बिग बैनर फिल्म थी। तो क्योंकि मैं टेलीविजन कर रहा था, उसके बाद एकदम से इतने बड़े सुपरस्टार्स के साथ काम करना, वो अपने आप में ही एक बहुत प्यारा अनुभव था, बहुत अच्छा लगा। फिल्मों की शूटिंग एक डिफरेंट लेवल पे होती है, एक अलग लेवल पे, उनका एक अलग बजट होता है, उनके हाई प्रोडक्शन वैल्यू रहता है और स्टार्स का एक अपना ऑरा रहता है, है ना, सुपरस्टार्स का एक ऑरा रहता है। तो वो सब देखकर एक रीवा का लड़का सीधे अजय देवगन और बड़े बड़े सुपरस्टार्स के साथ काम करने का जो ये मौका मिला, तो बहुत अच्छा अनुभव रहा। एक्टिंग वाइज भी बहुत कुछ हमने सीखा उनसे, जिस तरह से वो डाउन टू अर्थ रहते हैं, किस तरह से वो कामली काम करते हैं, इतने फैंस उनके होते हैं, फिर भी वो उनके सामने एक कंसंट्रेशन के साथ फिर भी वो किस तरह से काम करते हैं, उनका उत्साह, जैसे अजय सर ने भी काफी मुझे अप्रिशिएट किया, हमारे डायरेक्टर मिलन लूथरिया जी ने तारीफ की, तो इस सबसे मुझे और जोश मिला। फिर मैं पहुंचा रोहित शेट्टी सर के पास, जो कि bollywood के टॉप मोस्ट डायरेक्टर हैं। तो उन्होंने मुझे इंडियन पुलिस फोर्स में लिया, जो आज दर्शकों को भी कहना चाहता हूं, जरूर देखिए इंडियन पुलिस फोर्स, जो अमेज़न प्राइम पर है, और ये देश की, इंडिया की सबसे बड़ी एक्शन सीरीज है। रोहित शेट्टी साहब ने पहली बार ये सीरीज बनाई है, एक सीरीज में पहली बार वो आए हैं ओटीटी वर्ल्ड में, तो ये सुपरहिट हो गई है अभी। और इसमें भी रीवा की मिट्टी की खुशबू है अंशिका जी। तो हम इसमें बांग्लादेश में जो पूरा ये स्टोरी सेट होती है और क्लाइमैक्स जो typical Rohit Shetty sir style जो एक्शन पैक्ड क्लाइमैक्स होता है उसमें मेरी एंट्री होती है, जिसमें मुझे बहुत तारीफ मिल रही है। मैं बता दूं, रोहित शेट्टी, अब जब आप bollywood के बिगेस्ट डायरेक्टर के साथ काम करते हो, वो भी रोहित शेट्टी साहब के साथ काम करते हो, तो वो मैंने अभी मुंबई में भी मीडिया से बोला कि ये एक ड्रीम वर्ल्ड की तरह रहता है। रोहित शेट्टी सर का जो सेट होता है, उनके जो काम करने का तरीका होता है, मैं पहुंचते ही एक अलग तरह का मेरा कनेक्शन है रोहित शेट्टी सर के साथ। वो गाड़ियों का हवा में उछलना, वो ब्लास्ट होना, वो बॉर्डर दिखाना, वो इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर, वो हाई लेवल पे वो शूटिंग, वो एक्शन, वो ब्लास्ट हो रहा है, वो कारें उड़ रही हैं, वो कार चेजिंग हो रही है। तो मेरा भी एक और पैशन है ड्राइविंग, ऑटोमोबाइल्स। तो मेरी जो सबसे पसंदीदा गाड़ी है, रोहित सर की भी महिंद्रा की वही गाड़ी उनकी फेवरेट है, वो स्कॉर्पियो जो हवा में उड़ती है, अजय देवगन साहब की जो एंट्री स्कॉर्पियो में होती है, तो वो हमारा एक कनेक्शन है, क्योंकि हमारे पास भी एक स्पेशल मॉडिफाइड स्कॉर्पियो है जो कि पूरे मुंबई में एक अनोखी अनोखी गाड़ी है। तो ये एक कनेक्शन रोहित शेट्टी साहब के साथ रहता है, रोहित शेट्टी सर के साथ रहता है सेट्स पर। गाड़ियों का प्रेम, ड्राइविंग का प्यार। मैं कई बार पहले मुंबई से रीवा तक ड्राइव करके आता हूं, तो ऐसा भी मैंने कई बार किया है। अपने पूरे सामान के साथ मैं मुंबई से निकलता हूं और रीवा तक की ड्राइविंग करता हूं। तो ये कनेक्शन सर के साथ रहा। तो एक सपनों जैसा लगता है रोहित शेट्टी सर का सेट। बहुत ही मजा आता है उनके साथ काम करने का, एक बिल्कुल अलग अनुभव है, बहुत ही प्रोफेशनल और बड़े लेवल पे शूट करते हैं सर। अपनी अगली सबसे बड़ी फिल्म इस साल की और एक तरह से स्टार कास्ट के तौर पर भी सबसे बड़ी bollywood की फिल्म सिंघम अगेन, तो उसमें उन्होंने हमें कास्ट किया अगली फिल्म में इंडियन पुलिस फोर्स के बाद।
बहुत बहुत बधाई सर।
तो उम्मीद है वो भी दर्शकों को पसंद आएगी, मुझे ऐसा लगता है।
सर, आपने जैसे बताया अपनी स्टोरी के बारे में, आपने स्ट्रगल भी किया और डॉक्टर भी रहे हैं आप, तो इसे कैसे मैनेज किया दोनों चीजों को?
हाँ, मैंने वही कहा कि राह में इसीलिए संघर्ष काफी रहे। अब सही बताऊं तो इंदौर डेंटल कॉलेज में जब मैं था, गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज में एज ए हाउस सर्जन, तो मैं वहां से छुट्टी लेता था, लीव लेता था और फिर आके मैं भोपाल में शूटिंग करता था for TV serials, for telefilms. कभी ऐसा होता था तो मैं वहां से इस तरह से मैनेज, तो देखिए पैशन है तो मैनेज आपको, आप दूसरे तरीकों से भी छुट्टी लेते हो, तो मैं वैसे भी लेता था। तो लीव लेकर मैं भोपाल आता था, शूटिंग करता था, वापस इंदौर जाता था। इंदौर की आकाशवाणी में भी मैंने काम किया, रेडियो में काम किया, वहां मैं कैजुअल अनाउंसर था। तो रात में मेरी ड्यूटी लगती थी एज ए कैजुअल अनाउंसर।
आफ्टर the college, तो मैं कॉलेज के बाद, डेंटल कॉलेज के बाद मैं रात में इंदौर आकाशवाणी में जाके अनाउंसमेंट करता था एज एन अनाउंसर। तो ये सब और बहुत सारे शोज करता था, स्टेज शोज करता था इंदौर में, जो भी इवेंट्स होते थे इंदौर में वो भी मैं करता था। तो इस तरह से मैं एक्टिव था, किसी तरह दोनों चीजें मैनेज करता था। लेकिन अभी तो चूंकि शूटिंग्स की वजह से समय कम मिलता है, तो ज्यादा मैं अभी bollywood और फिल्म इंडस्ट्री में ज्यादा एक्टिव हूं इस वक्त।
सर, bollywood इंडस्ट्री और टीवी इंडस्ट्री में जो सीरियल्स वगैरह आता है, आपने बताया उसमें भी आपने काम किया है, तो उन दोनों में कितना डिफरेंस हम दर्शकों को बताना चाहेंगे कि कितना डिफरेंस होता है?
देखिए अंशिका जी, मैं सही बताऊं, दोनों में मैंने बहुत ज्यादा कभी फर्क नहीं किया। मेरे बहुत से साथी थे, वो एक्टर्स थे, जिनको एक वो था कि नहीं बस सिर्फ हीरो बनना है, एक होता है कि बस फिल्में करनी है। सीरियल्स को या टेलीविजन को वो थोड़ा कोशिश करते थे छोटा दिखाने की। मैंने ऐसा कभी नहीं किया। मैं मुंबई जाते ही मैंने पहला सीरियल किया, पहले रीजनल टेलीविजन किया भोपाल में। जब मुंबई पहुंचा तो पहला नेशनल टेलीविजन किया। ऐसा नहीं था कि मुझे कोई सीधे मैं चाहता था कि मैं फिल्म में चला जाऊं। मैंने स्टेप बाय स्टेप ही काम किया और टेलीविजन को पूरा इंपॉर्टेंस दिया। टेलीविजन की अपनी जगह है, वो भी अभिनय है। देखिए, एक्टर बनना है तो एक्टिंग तो यहां भी सीरियल्स में भी हो रही है, नाटक में भी हो रही है और फिल्मों में भी हो रही है। अगर आपको एक्टिंग से प्यार है तो आप टीवी भी करेंगे ना।
बिल्कुल।
मतलब आपको एक्टिंग से प्यार नहीं है, आपको सिर्फ हीरो बनना है, है ना। आपको स्टार बनने की एक लालसा है, है ना। वो फिर वो काम नहीं करता है। आपका सच्चा प्रेम अगर अभिनय से है तो आप फिर टेलीविजन भी करोगे, थिएटर भी करोगे, मौका मिलेगा तो फिल्म भी करोगे, जो सामने आएगा आप करोगे। तो मैं चाहूंगा दिलीप कुमार साहब जी ने मेरा पहला ऑडिशन ओके किया था, मुझे सेलेक्ट किया था, तारीफ भी की थी।
उन्होंने आपकी तारीफ भी की है।
जी जी जी, उन्होंने हमारी तारीफ की एक सीन के दौरान, और ये हमारा सबसे बड़ा अवार्ड हमें मिल गया। अब हमें कुछ चाहिए ही नहीं किसी से। जब अभिनय सम्राट दिलीप साहब ने, यूसुफ खान साहब ने जब कह दिया कि अर्जुन कमाल का डायलॉग बोला आपने, <laughs> तो जब ये बोल दिया फिर मैंने कहा बस अब यूसुफ खान साहब का हमें, दिलीप कुमार जी अभिनय सम्राट, उनका हमें आशीर्वाद मिल गया, अब कुछ हमें कुछ नहीं चाहिए। तो बहुत अच्छा समय रहा। दिलीप कुमार साहब और सायरा बानू जी के घर पे ही मैं पहला सीरियल अपना शूट करता था। आप देखिए, दिलीप कुमार साहब का घर अभिनय का मंदिर है।
बिल्कुल।
तो वहां मुझे मौका मिला, कितना लकी रहा मैं कि मुंबई जाते ही दिलीप साहब के घर पे शूट कर रहा हूं। टेलीविजन सीरियल था, नेशनल टेलीविजन था, देश का नेशनल चैनल था, बट कितना अच्छा लगा मुझे काम करने से। तो देखिए, वो करने के बाद रास्ते खुले मैंने हर चीज को इंपॉर्टेंस दी, महत्व दिया, तभी तो रोहित शेट्टी सर तक पहुंचा हूं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर, आपकी जर्नी बहुत ही इंटरेस्टिंग और आपने जो एडवेंचर बताया वो भी बहुत इंटरेस्टिंग लगा।
<laughs>
और मैं कोशिश करूंगी कि हमारे दर्शकों को भी आपने जो बताया है रीवा के बारे में वो भी बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा होगा, क्योंकि आप एक, अब ऐसा माना जाता है कि आप एक बड़े bollywood एक्टर के रूप में माने जाने लगे हैं, तो आपका जो इस रीवा की धरती से जो प्रेम है वो भी जो निकलकर सामने आया है, तो मैं जरूर कहूंगी कि हमारे दर्शकों को भी ये बहुत ज्यादा पसंद आया होगा।
जी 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 बिल्कुल, ये मैं नई नई जगह एक्सप्लोर करने का मैं शौकीन हूँ और बहुत खूबसूरत है हमारा रीवा भी। तो तेज खबर के दर्शकों से मैं कहना चाहूंगा कि अपने शहर को भी एक्सप्लोर कीजिए और आसपास जाइए, जो खूबसूरत जगह है वहां पे एडवेंचर कीजिए, बाहर निकलिए, घूमिए। शहर तो ठीक है लेकिन प्रकृति का आनंद लीजिए। प्रकृति, शहर तो हमने बनाया है लेकिन प्रकृति तो ईश्वर ने बनाई है। जो ईश्वर ने बनाया है उसके करीब तो जाना बनता है।
Sir thank you so much, आपने अपना इतना वैल्यूएबल टाइम Tez khabar 24 की टीम को दिया, उनसे बात की।
मुझे भी बेहद खुशी हुई आज तेज खबर के दर्शकों से रूबरू होकर मुझे बेहद खुशी हो रही है और मुझे बहुत अच्छा लगा कि आपके चैनल के माध्यम से मैं तेज खबर के दर्शकों से रूबरू हो सका। और नेक्स्ट टाइम भी मैं अब जल्दी ही रीवा आऊंगा, क्योंकि अब मेरा एक जुड़ाव हो गया है मुझे, क्योंकि मैंने कहा मैं अब डबल ऊर्जा से काम करूंगा इस फिल्म फेस्टिवल के बाद, तो मेरा अब उम्मीद है आना होता रहेगा। तो आप लोगों से फिर से जरूर मुलाकात होगी, आपके दर्शकों से जरूर फिर से मुलाकात होगी। और अब जरूर देखें इंडियन पुलिस फोर्स और आने वाली फिल्म सिंघम अगेन।
आपने अभी सिंघम अगेन की जो मूवी रिलीज होने वाली है, आने वाली है, उसके बारे में भी आपने बताया है। तो जी,
अभी अंशिका जी उसकी शूटिंग चल रही है और ये रिलीज शायद अभी इस साल में ही अगस्त के आसपास रिलीज होगी। अभी तक 15 अगस्त की बात चल रही है, देखिए शायद इस साल ही वो 15 अगस्त तक रिलीज होगी। अभी शूटिंग चल रही है।
तो शूटिंग चल रही है, तो हम ये जानना चाहेंगे आपसे, तो क्या सिंघम अगेन की जो प्रमोशन होने वाला है या होगा, तो उसके लिए क्या आप रीवा को चूज करेंगे प्रमोशन के लिए?
बिल्कुल अंशिका जी, मैं फिल्म के रिलीज से पहले, सिंघम अगेन की रिलीज से पहले मैं जरूर रीवा आऊंगा और जितना भी होगा उसे दर्शकों के सामने उसको प्रमोट करने की मैं कोशिश करूंगा और चाहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग, हमारे विंध्य के लोग, मध्य प्रदेश के लोग, हमारे रीवा शहर के लोगों को यह पता चले उस फिल्म के बारे में और ज्यादा से ज्यादा लोग सिंघम अगेन देख पाए। तो मैं जरूर प्रमोशन के लिए आऊंगा।
तो ये थे हमारे साथ bollywood जाने माने एक्टर, bollywood एक्टर अर्जुन जी, जिन्होंने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बताया, अपनी टीवी इंडस्ट्री के साथ साथ bollywood के एक्टिंग लाइफ के बारे में बताया और किस तरह से वहां पर पहुंचे हैं इसके बारे में भी बताया। इसी तरह की खबरों को देखने के लिए Tezkhabar24 में बने रहिए। तब तक के लिए मैं अलविदा लेती हूँ। मैं अंशिका सिंह, कैमरामैन आरिफ खान के साथ।